तो आप सभी की इतनी ज्यादा हाई डिमांड पे मैं ला दिया हूं class 10 वालों के लिए, जो कि हिंदी, जितने भी बच्चे हिंदी का पेपर देंगे इस बार, तो आप सभी इतनी ज्यादा डिमांड कर रहे थे कि भैया आप सब पे वीडियो ला दिए कि कैसे एप्लीकेशन लिखें, कैसे जीवन परिचय लिखें, कैसे क्या लिखें। तो एक वीडियो कम से कम हम लोगों के लिए ला दो कि भैया कैसे आखिर निबंध लिखें। तो एक मिनट रुको थोड़ा, मैं यहाँ पे चेक करता हूँ रिकॉर्डिंग स्टार्ट है ना? हाँ स्टार्ट है, नहीं तो ही पता लगे मैं पूरा रिकॉर्ड कर डालूं और बाद में एक दिन ऐसे हुआ पता है, मैं आधे घंटे पूरा रिकॉर्ड कर डाला, उसके बाद देख रहा हूँ भैया रिकॉर्ड नहीं हुआ है कुछ, तो हम कहे चलो कोई नहीं, लेकिन अब से थोड़ा देख लिया कहूंगा, इसलिए मैं इधर थोड़ा देख लेता हूँ, इधर लगा है लैपटॉप। तो बाकी हाँ चलो आपको पढ़ाते हैं क्या है आज पढ़ने का। अच्छा ये है, क्या है ये निबंध लिखा हूं पीछे, और देखो पूरी कॉपियां दिखा दे रहा हूं आपको। <coughs> ये देखो पूरी कॉपी ही आपको बताऊंगा, तो चिंता मत करो, पूरी कॉपी लेके आया हूं किस तरीके से पूरा निबंध लिखना है, फुल मार्क कैसे आप board exam में full mark achieve कर सकते हो। तो ये तरीका मैं बताने वाला हूं, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, अच्छे से समझ जाओगे। चलो यहां से शुरू करते हैं वीडियो को। जिनको नहीं आता ना पढ़ना वो भी देख लोगे, तो कुछ ना कुछ तो कर ही डालोगे, इतना मुझे पता है। बाकी चलो यहां से इसको अब करते हैं शुरू। शुरू करने में क्या है, सबसे पहले देखो, अब जब भी आप कोई भी क्वेश्चन कर रहे हो, चाहे निबंध कर रहे हो, चाहे जीवन परिचय कर रहे हो, चाहे कुछ कर रहे हो, मैं आपको बार बार बोलता हूं, लाख बार यह चीजें बोलता हूं कि आपको प्रश्नोत्तर संख्या डालनी जरूरी होती है। ये जो प्रश्नोत्तर संख्या है ना, ये डालनी बहुत जरूरी होती है। जैसे यहां मैं प्रश्नोत्तर संख्या 29 डाला हूं, तो हो सकता है प्रश्नोत्तर संख्या 28 हो, प्रश्नोत्तर संख्या 27 हो, प्रश्नोत्तर संख्या 25 हो, कुछ भी हो सकता है, इतना डालना बहुत जरूरी होता है। अब इसके बाद, इसके बाद देखो क्या है, जिसका भी, जिसका भी निबंध लिख रहे हो, जैसे यहां पे हम लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध, तो ये डाले हैं पर्यावरण प्रदूषण। हो सकता है आप आतंकवाद कारण एवं निवारण पर निबंध लिखो, हो सकता है किसी और टॉपिक पे नारी सशक्तिकरण पर लिखो, हो सकता है जनसंख्या वृद्धि पर, या फिर कोई त्योहार पर, किसी भी विषय पर निबंध लिखोगे। तो ये लिखना जरूरी होता है कि किस विषय पर लिख रहा हूं, और इसको काली पेन से लिखा जाता है, यह ध्यान रखना। अब इसके बाद, इसके बाद एक अपनी हेडिंग बनाई जाती है, यह रूपरेखा की। अब देखना यही सब तरीका होता है। वैसे आप पूरा का पूरा निबंध उतार दोगे तो आपको नंबर नहीं मिलने वाला है, लेकिन जिस तरीके से, जिस ढंग से मैं बता रहा हूं ऐसे लिखोगे तो एग्जामिनर के पास भी एक बार कॉपी पहुंचेगी तो वो भी देखेगा और कहेगा हाँ यार आखिर बच्चे ने कॉपी तो बढ़िया लिखी है, पढ़ने वाला बच्चा होगा तभी इसने इतनी बढ़िया लिखी है कॉपी। तो ये सारी चीजें हो जाती हैं। तो यहाँ पे देखते हैं रूपरेखा काली पेन से लिखनी है, इसको लिखने के बाद अब रूपरेखा में वो चीज लिखी जाती है जो कि आपको हेडिंग बना के लिखनी है। और निबंध की सबसे पहली हेडिंग बनती है, वह बनती है प्रस्तावना। निबंध की सबसे पहली हेडिंग क्या बनती है? प्रस्तावना। उसके बाद बनती है प्रदूषण के प्रकार, फिर बनती है प्रदूषण से होने वाली हानियां, और उसके बाद प्रदूषण को रोकने का उपाय और उपसंहार। टोटल देखो, एक हेडिंग, दो हेडिंग, तीन, और ये रहा चार, और ये रहा लास्ट पांच। तो देख लो टोटल टोटल यहाँ पे पांच हेडिंग मैं बनाया हूं। अब पांच हेडिंग मिनिमम आपको कम से कम पांच लिखना पड़ेगा अगर पूरे नंबर चाहिए तो। पांच हेडिंग आपको लिखना, हर हेडिंग में पांच लाइन, छह लाइन, चार लाइन अपने मन से आप लिख सकते हो जितनी आपको जरूरत लगे। अब देखो इसके बाद अब ये जो सबसे पहला यहाँ पे प्रस्तावना है ना, ये वाला प्रस्तावना, अब इसको यहाँ पर हेडिंग डालना है काली पेन से प्रस्तावना। देख सकते हैं यहाँ पे मैं डाल दिया हूं काली पेन से प्रस्तावना। अब इस प्रस्तावना पे क्या लिखना है, देखो प्रस्तावना में यहाँ पे लिखा गया है, इसको काली पेन से लिखना है और यहां से फिर नीले से शुरू करना है, या काली से लिखना है और उसके बाद इसको स्टार्ट नीले पेन से करना है। अब देखो इस यहां से लिखना है कि प्रदूषण का अर्थ है वातावरण का दूषित होना। प्रदूषण, प्रदूषण का अर्थ होता है वातावरण का दूषित होना, वातावरण का दूषित होना, इसको बोलते हैं प्रदूषण। फिर पृथ्वी पर उपस्थित जीवों के लिए संतुलित वातावरण की आवश्यकता है, जिसमें हर तत्व एक निश्चित मात्रा में उपस्थित रहता है। देखो प्रदूषण का अर्थ है वातावरण का दूषित होना और पृथ्वी पर उपस्थित जीवों के लिए संतुलित वातावरण की आवश्यकता है। पृथ्वी पर जितने भी जीव हैं उनके लिए एक संतुलित वातावरण रहना बहुत जरूरी है, संतुलन बना रहना बहुत जरूरी है। फिर उसके बाद जिसमें हर तत्व का एक निश्चित मात्रा में उपस्थित रहना आवश्यक होता है। फिर देखो आगे यह हेडिंग प्रस्तावना की हो गई, प्रस्तावना में उसकी बेसिक बेसिक चीजें लिखी जाती है, इतना समझ लो। अब प्रस्तावना के बाद, प्रस्तावना के बाद अपनी दूसरी हेडिंग बनेगी ये वाली, प्रदूषण के प्रकार, कि प्रदूषण के कितने प्रकार होते हैं ये लिखना पड़ेगा। तो देखो प्रदूषण के कितने प्रकार होते हैं, प्रदूषण तीन प्रकार का होता है। पहला है जल प्रदूषण, दूसरा है वायु प्रदूषण, तीसरा है ध्वनि। मेनली तीन प्रकार के होते हैं। बाकी वैसे देखो तो यहाँ पे मृदा प्रदूषण भी लिख सकते हो कि मृदा, हाँ, यहाँ पे प्रदूषण लिखना था ना, चलो मृदा प्रदूषण ये भी हो सकता है। अच्छा यहाँ मैं मृदा मिट गया, मृदा प्रदूषण, एक प्रदूषण तो अपना ये हो गया, बाकी ऐसे देख सकते हो। लेकिन जो मेनली तीन प्रदूषण होते हैं, कौन कौन से? जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण। जल प्रदूषण मुख्यतः नदियों, समुद्रों और अन्य जलाशयों में उद्योगों और शहरों, उद्योगों और शहरों कि अन्य गंदगी से दूषित जल से मिलने से होता है। तो यह हो गया प्रदूषण के प्रकार। अब उसके बाद जो अपनी और एक हेडिंग बनेगी, प्रदूषण से होने वाली हानियां। ये हेडिंग प्रदूषण से होने वाली हानियां, या अपनी एक नेक्स्ट हेडिंग है। ऐसे हेडिंग बाय हेडिंग बना के लिखना है आपको, यह ध्यान रखना। और मैं देख लूं रिकॉर्डिंग तो चल ही रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसे ही हेडिंग बाय हेडिंग बना बना के आपको लिखना है। उसके बाद ये अपनी नेक्स्ट हेडिंग है, प्रदूषण से होने वाली हानियां, कि प्रदूषण से कौन कौन सी हानियां हो रही हैं, कौन कौन सी हानि हो रही है, ये लिखना है। तो देखो, प्रदूषण की समस्या के लिए सबसे अधिक जिम्मेदार जनसंख्या वृद्धि है। प्रदूषण की समस्या सबसे ज्यादा क्यों हो रही है? क्योंकि जनसंख्या में बहुत ज्यादा वृद्धि हो रही है और बहुत तेजी से वृद्धि हो रही है, जनसंख्या में बहुत तेजी से वृद्धि हो रही है, इसलिए प्रदूषण से बहुत ज्यादा हानियां हो रही हैं। फिर उसके बाद है कि इस जनसंख्या वृद्धि के कारण ही, यहां पे देखो, ग्रामों, नगरों तथा महानगरों को विस्तार देने की आवश्यकता अनुभव हो रही है। परिणाम स्वरूप जंगल काट कर वहां बस्तियां बसाई जा रही। अब देखो मैं समझाता हूं, जनसंख्या बढ़ने से कहोगे कैसे आखिर पर्यावरण दूषित हो रहा है? तो जनसंख्या बढ़ने से पर्यावरण ऐसे दूषित हो रहा है कि जब मान लो अभी है दस करोड़, मैं एग्जांपल ले रहा हूं दस करोड़ लोग, ठीक है, कहीं पे। अब अगर यही दस करोड़ लोग हो जाएंगे कितने, बीस करोड़ लोग। अब अगर बीस करोड़ लोग हो गए तो इनको रहने के लिए भी तो कोई स्थान चाहिए जहां पे ये रह रहे हैं, इतने लोग तो नहीं आ पाएंगे। मान लो इतने आ भी गए, चलो तीस करोड़ चालीस करोड़ कहां पे आएंगे, नहीं आएंगे। तो इनके लिए क्या किया जाएगा, जो जंगल है उन्हें काट कर वहां पे मकान बनाए जाएंगे, वहां पे सड़कें बनाई जाएंगी, नए नए साधन वहां से उपलब्ध कराए जाएंगे, जिस वजह से अपना ये जो पर्यावरण है यह दूषित होगा। तो ये चीज कहा जा रहा है यहाँ पे, फिर से आपको समझा देता हूं। प्रदूषण की समस्या के लिए सबसे अधिक जिम्मेदार जनसंख्या वृद्धि है और इस जनसंख्या वृद्धि के कारण ही ग्रामों, नगरों तथा महानगरों को विस्तार देने की आवश्यकता है। उसके बाद परिणाम स्वरूप जंगल काट कर वहां बस्तियां बसाई जा रही हैं। परिणाम क्या निकल रहा है कि जंगल काटे जा रहे हैं और वहां पे बस्तियां बसाई जा रही हैं। अब इसके बाद देखो बच्चों आगे, आगे है अपना नेक्स्ट वाला चीज। अच्छा, क्या आप लोगों को एक चीज ये पता है कि जो अपना Course था बहुत महंगे प्राइस में छह सौ निन्यानवे में, इसको मैं बार बार बता रहा हूं, ये आपको कर दिया हूं कितने में, एक सौ निन्यानवे में, एक सौ निन्यानवे में। और एक सौ निन्यानवे में सारे सब्जेक्ट, जितने भी सब्जेक्ट है ना सब, Hindi, English, math, science, social science, सब कुछ। और ये ध्यान रखना हिंदी मीडियम वालों के लिए, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए नहीं। तो यहाँ पे कहीं आपको ये दिख रहा होगा कि एक सौ निन्यानवे में है, तो इसके लिए क्या करना होगा, Mobile Par School जो ऐप है अपना, इसको DNLD कर लोगे, वहां पे रजिस्टर। पहले क्या करना होगा, पहले रजिस्टर कर लोगे, जिस आईडी से रजिस्टर करोगे फिर उसी से लॉगिन कर लेना। जैसे उससे लॉगिन करोगे वहां पे आपको दिख जाएगा 199 वाला बैच class 10 के लिए दिखेगा और class 12 का भी दिखेगा। तो जिस भी क्लास में आप हैं, अगर टेंथ में है तो टेंथ वाला ले सकते हो। ये आपके लिए एकदम वरदान साबित होगा। सारे सब्जेक्ट मैं दे रहा हूं सिर्फ और सिर्फ 199 में। चलो अब आगे बढ़ते हैं, काफी बच्चों ने लिया है और इसका फायदा उठा रहे हैं। आगे देखो बढ़ेंगे तो आगे है उपसंहार। अब देखो बच्चों उपसंहार, अब इस उपसंहार में क्या आता है तो देखते हैं। उपसंहार, विकास एवं पर्यावरण एक दूसरे के विरोधी नहीं है। विकास एवं पर्यावरण, इसके ऊपर वहां मैं पढ़ाया था ना, एक सेकंड थोड़ा मैं चेक कर लेता हूं। हाँ नहीं नहीं ये नहीं पढ़ाया था, वही तो मुझे लग रहा है यार मैं शायद इसको छोड़ दिया। चलो पहले इसको अब बता देता हूं। प्रदूषण को रोकने का उपाय, कि आखिर किस तरीके से हम प्रदूषण को रोक सकते हैं, तो इसको रोकने का उपाय समझ लो। समय रहते ही प्रदूषण से बचने के उपाय कर लेने चाहिए, जिससे आने वाली पीढ़ियां, समय रहते ही प्रदूषण से बचने के हमें उपाय कर लेने चाहिए, जिससे कि आने वाली जितनी पीढ़ियां हैं वो क्या होंगी, आने वाली पीढ़ियां, आने वाली पीढ़ियों को इसके खतरे से बचाया जा सके। और इसके लिए, इसके लिए जनसंख्या को नियंत्रित करना होगा, इसके लिए जनसंख्या को हमें कम करना होगा, ये ध्यान दो। उसके बाद क्या है, कारखानों के कचरों को नदियों में बहने से रोकना होगा। आपने देखा होगा जितनी भी पवित्र नदियां हैं, गंगा नदी, यमुना नदी, इन सब में हर जिले के कचरे, जैसे मैं जहां पे रहता हूं प्रयागराज में, यहाँ पे भाई मैं देखता हूं कि चाहे कारखाने हो चाहे जितने, हर जगह की जितने भी कचरे वाली चीजें होती है सब गंगा जी में जाती है। तो ऐसे आप भी जहां पे होगे आपको ही पता होगा। तो इन सब से थोड़ा बचाव करना होगा, उसके लिए एक उचित स्थान बनाना होगा। तो ये सब चीजें करनी होगी जहां से पर्यावरण प्रदूषण को बचाया जा सकता है। अब उसके बाद फिर लास्ट का अपना जो है उपसंहार। अब उपसंहार में क्या होगा, इसका समरी पूरी लिखनी होगी, ठीक है, समरी लिखनी होगी कि क्या है कैसे है। तो चलो इसको मैं बताता हूं उपसंहार कैसे करोगे। विकास एवं पर्यावरण एक दूसरे के विरोधी नहीं है। विकास और पर्यावरण एक दूसरे के विरोधी नहीं है। ऐसा नहीं कहा जा रहा है कि आप विकास बंद कर दीजिए, ठीक है, विकास को बंद करने का नहीं कहा जा रहा है, और अपितु एक दूसरे के पूरक है। संतुलित एवं शुद्ध पर्यावरण के बिना मानव का जीवन कष्टमय हो जाएगा। सही बात है कि अगर पर्यावरण संतुलित नहीं रहेगा और क्या रहेगा, शुद्ध पर्यावरण नहीं मिलेगा हमें, शुद्ध ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, तो जो मानव का जीवन है वह बहुत ज्यादा कष्टमय हो जाएगा। हमारा अस्तित्व एवं जीवन की गुणवत्ता एक, हमारा अस्तित्व एवं जीवन की गुणवत्ता एक स्वस्थ प्रकृति पर्यावरण पर निर्भर है। तो ये चीजें देख लो कि आपको पर्यावरण को सुधारने के लिए काफी सारी चीजों को अपनाना होगा, जो कि यहाँ पे बताया गया है। तो ऐसे ही आपको निबंध लिखना होगा, इस तरीके से निबंध लिखोगे तो board exam में, board exam में क्या होगा आपको, अरे यार।
आपको फुल मार्क मिलेगा, बोर्ड एग्जाम में आपको फुल मार्क मिलेगा अगर ऐसे करोगे जैसे कि मैं बताया हूं। काफी सारे बच्चे आता तो रहता है, आता पूरा रहेगा, लेकिन क्या कहेंगे ना, पूरा एक लाइन से ऐसे लिख डालेंगे। अब इस वजह से उनको नंबर अच्छे नहीं मिल पाते हैं। 7 नंबर में से 4 नंबर मिलते हैं, 5 नंबर मिलते हैं। अगर पूरे नंबर चाहिए तो जैसे मैं बताया ऐसे करना है। बाकी जो Course दिख रहा है जाके अभी ले लो, मैं तो कहता हूं अभी ले लो, नहीं तो ये 199 वाली प्राइस ना महंगी हो जाएगी। फिर बाद में मेरे पास काफी सारे बच्चे मैसेज करेंगे कि भैया कम कर दो, तो देखो अभी मैं कम किया हूं ऑलरेडी, तो आप लोग जाके ले सकते हो। बहुत अच्छे तरीके से आपकी वहां पे पढ़ाई हो रही है। बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे Mobile Par School चैनल पे, तो आप लोगों के लिए ही बेनिफिट रहेगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।